नमस्कार दोस्तों, NIFTY BABA चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, जो स्टॉक्स हमने कल बताए थे सबसे पहले हम उसे स्टडी करते हैं। हमने कहा था एम and एम 615 के ऊपर लेने के लिए जहां पर भी मिले, तो ये ठीक 615 के आसपास ही खुला और सीधा हाँ, पहले 15 मिनट में ही इसने टारगेट पूरा कर लिया, 626 तक हाई लगा दिया इसने। तो इससे हमें सीधे सीधे 11 पॉइंट मिले। उसके बाद एक्सिस bank हमने कहा था 444 का टारगेट है, तो पहले ही जहां टारगेट था वही खुल गया। तो जैसा कि हमने पहले ही आप सबको ये बताया हुआ है कि जब कोई स्टॉक पहले गैप अप से खुले तो कभी भी बाय मत करें। जब पहले ही उस स्टॉक ने टारगेट को अचीव कर लिया तो उसे लेने का फिर कोई फ़ायदा नहीं होता, फिर उसे नीचे आने दें और फिर बाय करना होता है। तो इस तरह से हम ये स्टॉक को छोड़ दिया उस सुबह ही, क्योंकि ये 444 के पास पहले ही टारगेट के पास पहुंच गया। इसी तरह हमने ग्रासिम दिया था, ग्रासिम का भी जो टारगेट दिया था वो 744 दिया था, तो ये 742, 743 के पास जाकर खुला, तो इसको भी लेने का फिर कोई फ़ायदा नहीं था। तो इस तरह से हमें तीन स्टॉक्स में सिर्फ उसी में 11 पॉइंट्स का प्रॉफिट हुआ। उसके बाद nifty 50, nifty में हमने कहा था आपको कल कि ग्यारह एक सौ नब्बे के ऊपर जहां पर भी मिले बाय कीजिए, तो ग्यारह एक सौ नब्बे से इसने ग्यारह दो सौ सत्तर तक हाई लगाया। हाँ, ये भी पहले ऊपर खुला और हमने पहले भी बताया जो चीज़ टारगेट के पास खुले तब ना लें, वही हुआ nifty में भी। nifty जैसे ही ऊपर खुला तो इसने ग्यारह तीन सौ का हाई लगा के साथ के साथ नीचे आ गया। तो जैसे ही ग्यारह एक सौ नब्बे के पास आया तो इसमें बाइंग आ गई, तो ये ग्यारह दो सौ सत्तर का इसने टारगेट भी कंप्लीट किया। इस तरह से इसमें हमें लगभग अस्सी पॉइंट एट्टी पॉइंट्स मिले। उसके बाद जो अगला स्टॉक हम आपके लिए ढूंढ कर लाए हैं वो है टाइटन। टाइटन हम पहले भी अपने फ्री चैनल में, जो फ्री Telegram channel है उसमें भी कई बार दे चुके हैं। तो टाइटन ये 1169 पर बंद हुआ है और आप इसमें भी देख रहे होंगे कि intraday चार्ट पे भी कि ये बहुत अच्छा नीचे से इसने पिकअप लिया है। कारण क्या है कि ये ज्वेलरी से जुड़ा है और सोना तेज़ है। अगर सोना तेज़ होगा तो कंपनी को सीधा ही फ़ायदा हो रहा है और गोल्ड ने पूरी तेज़ी पकड़ी हुई है। तो उस हिसाब से अगर ये 1162 के ऊपर मिले तो अच्छी बात है। तो 1162 का स्टॉप लॉस लगाना है और ऊपर के टारगेट 1179, 1187, 1195 और 1203 के रहेंगे। और सबसे ऊपर ये जो रेजिस्टेंस है, वो रेजिस्टेंस ध्यान रखिए 1195 के पास है और जैसे ही 1195 आए तो एक बार प्रॉफिट बुक कर लें, अगर क्रॉस हो तो फिर उसमें बाय कीजिए। और एक बात और बता दें कि पहले ही अगर स्टॉक ऊपर खुले, हम फिर से बता रहे हैं ये चीज़, तो तब ना उसे लें, उसे नीचे आने दो, उसने नीचे आना ही है। जब कोई चीज़ ऊपर खुलेगी तो वहाँ पे एक बार प्रॉफिट बुकिंग आनी ही आनी है। ये नहीं होता कि ऊपर खुले और फिर ऊपर से, ये तब होता है कि जब को बहुत बड़ी कोई न्यूज़ आ जाए तब होता है। वैसे आम तौर पे कोई भी ऊपर खुले तो वहाँ से प्रॉफिट बुकिंग आएगी आएगी अगर गैप अप खुलता है। तो इस बात का आपने हमेशा nifty हो, banknifty हो या स्टॉक्स हो, हर बात में ध्यान रखना है। इसके बाद banknifty, banknifty भी देखिए वही चीज़ जो हमने पहले दोहराई है कि banknifty भी ऊपर खुला, जैसे ही ऊपर खुला वहाँ से नीचे आया और नीचे इक्कीस तीन सौ के पास आया। इक्कीस तीन सौ के पास आते ही फिर इसने बाइंग पकड़ी। देखिए जब तक नीचे बेस पे नहीं आती कोई चीज़ तब तक उसमें बाइंग नहीं आती, और जैसे ही नीचे आए इक्कीस तीन सौ पे तो वहाँ से बाइंग आई, तो उसके बाद इसने इक्कीस छः सौ तक का हाई लगाया और फिर इसने आराम से हमें 300 पॉइंट दिए। और हमने कहा भी था आपको कि अगर इक्कीस छः सौ चालीस तोड़े तो banknifty को सेल करना है और टारगेट रहेंगे इक्कीस चार सौ चालीस और इक्कीस दो सौ पंद्रह। इक्कीस छः सौ चालीस के नीचे जैसे ही आया तो सेल करना बनता था, जैसे हमने कल कहा था, तो वो इक्कीस तीन सौ तक आया तो इसमें सीधे सीधे हमें 340 पॉइंट मिले। उसके बाद हमने एक और चीज़ समझाई थी कि उसके बाद अगर इक्कीस चार सौ चालीस के ऊपर आए तो फिर फिर से बाय कीजिए, इक्कीस छः सौ चालीस का रजिस्टेंस है, तो इक्कीस चार सौ चालीस से भी हमें आराम से डेढ़ सौ पॉइंट फिर से मिला। तो इस तरह से banknifty की ट्रेड भी जो हमने कल बताई थी पूरी कामयाब रही, nifty में भी, banknifty में भी और एम and एम स्टॉक में भी। तो कल के लिए एक तो टाइटन का स्टॉक हो गया, दूसरा banknifty में ध्यान से समझ लीजिए क्योंकि banknifty दोनों तरफ की मूव बड़ी तेज़ी से दिखा रही है। कारण क्या है कि dow में वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। कल भी मैंने बताया था कि वहाँ पे यूएसए में इलेक्शन है, यूएस में, तो यूएस में इलेक्शंस की वजह से जैसे जैसे वहाँ के ओपिनियन पोल आ रहे हैं, कोई ऊपर नीचे हो रहा है, तो वैसे वैसे मार्केट भी ऊपर नीचे हो रही है। तो कल banknifty में अगर इक्कीस दो सौ पंद्रह तोड़ता है लेवल तो वहाँ पे banknifty को बेचना है। नीचे के टारगेट इक्कीस एक सौ तिरसठ और इक्कीस जीरो अट्ठाईस रहेंगे। इक्कीस जीरो अट्ठाईस पे एक बार प्रॉफिट बुक कर लेना है, क्योंकि इक्कीस जीरो अट्ठाईस एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है और उसके बाद अगर वो तोड़े तो फिर से उसे सेल करना है banknifty को, और बीस आठ सौ सत्तर का टारगेट रहेगा। बीस आठ सौ सत्तर पे फिर से स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, तो इसे कोई कमज़ोर सपोर्ट ना समझना, बीस आठ सौ सत्तर को भी और इक्कीस जीरो अट्ठाईस को भी। ऊपर की ओर अगर इक्कीस चार सौ चालीस के ऊपर सस्टेन हो, अब सस्टेन वाली बात कई कमेंट, कई हमारे व्यूअर्स ने पूछा है कि इसे कैसे हम काउंट करें कि सस्टेन हो रहा है। अब हम आपको एक ट्रिक बताते हैं, टिप बताते हैं इंट्राडे ट्रेडिंग का कि कैसे पता चलेगा कि कोई चीज़ सस्टेन हो रही है। तो ध्यान से देखिए, मान लीजिए ये लेवल है, यहाँ पे अगर कोई कैंडल बनी है, उसके बाद फिर से एक और कैंडल ऊपर की ओर बने, ये तीन तीन मिनट की कैंडल काउंट करनी है और उसके ऊपर फिर से एक और अगली कैंडल बने, तो पहले इस तरह से आपने नौ मिनट देखना है, तीन मिनट की कैंडल, तीन मिनट की कैंडल और तीन मिनट। जब आप देखें कि अप ट्रेंड में तीन तीन मिनट की कैंडल्स बन रही हैं, या ऐसे नहीं तो अगर ऐसे बने, मान लीजिए ग्रीन कैंडल है, उसके बाद मान लीजिए कोई ऐसे बने रेड कैंडल और उसके बाद फिर से ग्रीन कैंडल बन जाए ऊपर की ओर, तो तब भी इसे हम बुलिश मानेंगे। और अगर मान लीजिए ऐसे कैंडल बने और फिर नीचे की ओर कैंडल बने और फिर यहाँ पे कैंडल बने, तो हम इसे कहेंगे कि ये अब इक्कीस ज़ीरो अट्ठाईस के ऊपर सस्टेन नहीं हो रहा। इक्कीस ज़ीरो अट्ठाईस के ऊपर सस्टेन का मतलब सस्टेन वही है कि ऊपर नौ मिनट तक देखें, तीन तीन मिनट की कैंडल्स को देखना है। वैसे कई पाँच पाँच मिनट की कैंडल्स को भी देखते हैं, वो एक ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एक व्यू मिल जाता है, पर आजकल वोलेटिलिटी ज़्यादा है तो तीन तीन मिनट की देखें, क्योंकि कई बार ये होता है कि तीन तीन मिनट की कैंडल के बाद ही कोई भी इंडेक्स या स्टॉक भाग जाता है। तो इंट्राडे वालों के लिए तो मैं यही कहूँगा कि जो थोड़े से ज़्यादा अग्रेसिव हैं तो थ्री थ्री मिनट की कैंडल ही बहुत है देखने के लिए। तो इस तरह से आपको समझ आ गई होगी कि सस्टेन का मतलब क्या है। नौ मिनट तक लाइन के ऊपर बने रहना और वो भी अप ट्रेंड में, उसे कहते हैं सस्टेन होना। तो इस तरह से अगर इक्कीस चार सौ चालीस के ऊपर सस्टेन हो तो इक्कीस चार सौ चालीस का स्टॉप लॉस लगाएं, ऊपर इक्कीस छः सौ चालीस तक पर ही प्रॉफिट बुक कर लें, क्योंकि इक्कीस छः सौ चालीस जो हमारे पुराने व्यूअर्स हैं उन्हें सबको पता है कि ये एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। तो इक्कीस छः सौ चालीस अगर क्रॉस हो और इक्कीस सात सौ तक क्रॉस कर जाए, देखिए इसमें साठ पॉइंट बता रहा हूँ ना मैं, तो इक्कीस सात सौ तक अगर क्रॉस कर जाए तो फिर इसको बाय करना है इक्कीस नौ सौ पंद्रह के टारगेट के लिए। तो ये रहेगा आपका कल का ट्रेड सेटअप banknifty में। उसके बाद जो अगला स्टॉक लेकर आए हैं वो हमारा राजा बैटरी है, क्योंकि अब ऑटो सेक्टर, जैसे कल भी मैंने बताया था कि bank और ऑटो चलने की पूरी पूरी उम्मीद है। ऑटो सेक्टर में दो बातें हैं, एक तो अगर bank चले ऑटो चलते हैं, और दूसरा जो त्यौहार का सीज़न है वो इन दिनों में हमेशा ही, चाहे september का अक्टूबर का देख लीजिए या दिवाली के पास का कोई भी मंथ हो, तो हमेशा ऑटो सेक्टर चलता है हर साल। तो उस हिसाब से हम हमारा राजा बैटरी लेकर आए हैं। तो उसमें अगर सात सौ सत्तावन के ऊपर सस्टेन हो अगर ये स्टॉक, तो बाय कीजिए। तो स्टॉप लॉस सात सौ सत्तावन का रहेगा। अब आप समझ गए होंगे सस्टेन का मतलब। तो ऊपर का जो प्रॉफिट बुक करना है आपने सात सौ अड़सठ और सात सौ अट्ठासी के पास। उसके बाद पुट कॉल रेशियो जो है वो है nifty का 1.27, जो कि बहुत अच्छा है और nifty के ऊपर के जाने के संकेत देता है। और अगर बाहर की मार्केट देखें तो वो डामाडोल सी है, कोई ऊपर है कोई नीचे। जैसे यूएस अब फिर से फ्लैट है, जबकि हमारी जब मार्केट चल रही थी तो काफ़ी ऊपर नीचे हो रहा था। इसी वजह से हमारी nifty banknifty भी काफ़ी वोलेटिलिटी बहुत ज़्यादा हाई थी आज। उसके बाद अगर उसमें हैंगसेंग देखें तो वो भी माइनस एक सौ अट्ठाईस पॉइंट है, जबकि nikkei प्लस है और ftse भी माइनस है, और उधर सिंगापुर nifty प्लस है ग्यारह दो सौ अड़तालीस पर। तो अगर अब ऑप्शन चेन देखें तो ऑप्शन चेन में देखिए तो ग्यारह दो सौ तक फिर से अभी भी कॉन्फिडेंस पूरा पूरा बना हुआ है। तो ये देखिए ग्यारह दो सौ पर इस हिस्से में देख सकते हैं आप कि यहाँ पर कॉल राइटर बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि जो थे वो भी जा रहे हैं। मतलब ग्यारह दो सौ पर भी कॉल राइटर कम हुआ है और इधर ग्यारह दो सौ पर कॉल राइटर ऐड ही हुआ है। जैसे कल ऐड हुआ, आज और ऐड हुआ ग्यारह हज़ार, ग्यारह हज़ार एक सौ और ग्यारह हज़ार दो सौ पर। इससे क्या पता चलता है कि मार्केट को पूरा पूरा कॉन्फिडेंस है कि ग्यारह दो सौ नहीं टूटने वाला। यही कारण था कि ग्यारह दो सौ को आज तीन चार बार, शायद इससे भी ज़्यादा बार टेस्ट किया मार्केट ने, और चारों बार मार्केट ऊपर की ओर उठी और बार बार ग्यारह दो सौ सत्तर तक गई। और अब ये देखेंगे कि कल रेजिस्टेंस कहाँ पे है, तो रेजिस्टेंस अगर देखें तो वो अभी भी ग्यारह पाँच सौ पर बना हुआ है और ग्यारह पाँच सौ पर ही सबसे ज़्यादा कॉल राइटर इकट्ठा हुआ है। तो इससे क्या पता चल रहा है कि मार्केट को पूरा पूरा भरोसा है कि अगले थर्सडे तक, ये फर्स्ट अक्टूबर तक यह मार्केट ग्यारह पाँच सौ तक जा सकती है, ग्यारह चार सौ, ग्यारह चार सौ पचास तक लगा सकती है। यही कारण है कि कॉल राइटर ग्यारह चार सौ और ग्यारह तीन सौ पर ना जाकर सीधा ऊपर ग्यारह पाँच सौ पर आ रहा है। उसके अंदर डर है ग्यारह तीन सौ पर भी और ग्यारह चार सौ पर। इससे मार्केट की ब्रेथ पता चलता है यह कितनी स्ट्रॉन्ग है। और इसका मतलब ये क्लियर है कि ग्यारह तीन सौ सतासी जो मैंने वो टारगेट आपको कल भी बताया था, तो वो इंटैक्ट है, वो मिल सकता है किसी भी टाइम। तो ये कल हमें देखना पड़ेगा क्या कल ग्यारह तीन सौ चार का लेवल कल टूटता है या नहीं। तो अब इंट्राडे चार्ट पर, सॉरी डेली चार्ट और 30 मिनट की कैंडल चार्ट पर हम देखते हैं कि nifty का अब क्या रुख है और कल के लिए क्या ट्रेड सेटअप रहेगा। तो चार्ट के हिसाब से कल का जो ट्रेड सेटअप बनता है वो इस तरह है कि कल अगर ग्यारह एक सौ नब्बे के ऊपर nifty जहां पर भी मिले बाय करनी चाहिए। टारगेट रहेगा ग्यारह दो सौ सत्तर, ग्यारह तीन सौ और ग्यारह तीन सौ तिरपन। ग्यारह तीन सौ तिरपन तक ही इसलिए हम बता रहे हैं कि ग्यारह तीन सौ पर भी कॉल राइटर काफ़ी है और ग्यारह चार सौ पर भी कॉल राइटर काफ़ी है। अगर ग्यारह तीन सौ के क्रॉस कर भी दिया तो ग्यारह तीन सौ पचास का कॉल राइटर nifty को बढ़ने से रोकेगा। तो अभी ग्यारह तीन सौ तिरपन और अगर ग्यारह तीन सौ तिरपन भी क्रॉस किया तो फिर हम अगले लेवल, हमारा जो टेलीग्राम फ्री चैनल चलता है उसमें साथ के साथ बता देंगे कि अगला लेवल अगले अगले कौन कौन से लेवल हैं। नीचे की ओर अगर ग्यारह एक सौ नब्बे के नीचे जाए तो आप जो रिस्की ट्रेडर हैं वो एक बार सेल कर सकते हैं nifty को, जो nifty ग्यारह एक सौ पच्चीस तक जा सकती है। और जो रिस्की नहीं है वो ग्यारह एक सौ पच्चीस का स्टॉप लॉस लगाकर nifty को बाय करके रख सकते हैं। और ग्यारह ऊपर का पैटर्न है, ऊपर का ट्रेंड बना हुआ है, इसमें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है कि nifty नीचे जाएगी। देखिए जब तक ग्यारह एक सौ पच्चीस के ऊपर nifty बनी हुई है तो वो पॉजिटिव ट्रेंड ही है, और ग्यारह एक सौ पच्चीस के नीचे अगर nifty जाए तो फिर सेल कर देनी चाहिए। जो अगला टारगेट रहेगा ग्यारह जीरो अड़सठ, ग्यारह जीरो सत्ताईस, दस नौ सौ पचासी और दस नौ सौ साठ। दस नौ सौ साठ एक फाइनल टारगेट है। अगर दस नौ सौ साठ भी तोड़े तो फिर नीचे दस आठ सौ चालीस भी मिलेगा। तो कल के लिए फिर से एक बार समझ लीजिए कि अगर ग्यारह एक सौ नब्बे के ऊपर nifty मिले तो बाय करना चाहिए। टारगेट ग्यारह दो सौ सत्तर, ग्यारह तीन सौ, ग्यारह तीन सौ तिरपन। नीचे की ओर अगर ग्यारह एक सौ नब्बे के नीचे जाए तो एक बार सेल कर सकते हैं, वो भी सिर्फ रिस्की ट्रेडर ग्यारह एक सौ पच्चीस तक।
और ग्यारह एक सौ पच्चीस के नीचे मैं सबके लिए सलाह दे रहा हूँ कि ग्यारह एक सौ पच्चीस के नीचे जाए तो सेल कीजिए, ग्यारह जीरो अड़सठ, ग्यारह जीरो सताईस, दस नौ सौ पचासी और लास्ट दस नौ सौ साठ। ये रहा हमारा कल का ट्रेड सेटअप nifty का। और अगर कल ग्यारह तीन सौ तिरपन के ऊपर nifty जाती है तो अगले लेवल साथ के साथ पहले ही हम टेलीग्राम फ्री चैनल पे बता देंगे। अगर कोई टेलीग्राम फ्री चैनल को SBRIBE नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में चैनल का लिंक दिया हुआ है, तो वहाँ से आप Telegram channel को SBRIBE कर सकते हैं। वो हमारा फ्री चैनल है। अब अगला जो स्टॉक है, तीसरा स्टॉक, हम तीन स्टॉक्स रोज़ बताते हैं, तो अगला स्टॉक है M and M. M and M हमने कल भी रिकमेंड किया था, आज फिर से कर रहे हैं क्योंकि एम and एम एक स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट है दिवाली के पास, क्योंकि ऑटो सेक्टर से जुड़ा हुआ है। अगर ऑटो सेक्टर भागा तो ये भी साथ में भागेगा, तो इसलिए हम बार बार बता रहे हैं। और आज इसने जो कैंडल बताई वो भी आपको दिखा दिख रही होगी कि नीचे के लेवल से फिर से इसमें बाइंग आई है। तो एम and एम में ये आज तकरीबन 613 पर बंद हुआ है और अगर कल 615 के ऊपर मिले तो बेस्ट रहेगा और 615 का ही स्टॉप लॉस लगाना है। 615 के ऊपर सस्टेन होने देना है एम and एम को, एकदम से छलांग नहीं लगा देनी कि 615 है तो फटाफट बाय कर लीजिए। उसे वैसे ही तीन तीन मिनट की तीन कैंडल्स को चेक कीजिए, अगर वो बुल पैटर्न बना रही है जैसे कि अभी समझाया हमने, तो फिर बाय करना है। तो ऊपर के टारगेट रहेंगे 624, 638 और 650। तो ये रहा हमारा कल का trade setup nifty, banknifty और तीन स्टॉक्स। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी हमारी वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को SBRIBE कीजिए और हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you.